तो ये व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं the peak of true martial artist season two का न्यू एपिसोड एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए हुए। जिसको पहले के एपिसोड में आप लोग को याद होगा कि हुआ क्या था। तो हुआ यह था कि ये फिंग के सामने वहाँ पर हाउटेन टेम्पल से तीन बंदे आ जाते हैं, जहाँ पर उनके बीच में फाइट शुरू हो गया था। तो हमारा एपिसोड वहीं पर से शुरू होता है, जहाँ पर हम देखते हैं उन दोनों के बीच में अभी भी फाइट चालू था, जहाँ पर ये नीफेंग उस बंदे पर बहुत ज़्यादा ही गुस्सा हो रहा था, क्योंकि वो बंदा लगातार नीफेंग पर अटैक करते जा रहा था। तो तभी नीफेंग जो है वहाँ पर उस बंदे पर अटैक कर देता है, जिससे वो बंदा दूर चला जाता है, जहाँ पर वो घायल भी हो गया था। तभी नीफेंग उस पर जो अपना फायर फोनिक्स अपीयर करके उस पर अटैक कर देता है, जहाँ पर वो बंदा एक बैरियर बना के उस फायर फोनिक्स को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन वो इसमें कामयाब नहीं होता है। वो घायल हो गया था और वो अपने दोनों साथी पर गुस्सा होते हुए बोलता कि क्या तुम मर चुके हो, जाके उसको पर अटैक करो। तो तभी वो दोनों मार्शल किंग ये फिर नीफेंग पर अटैक करने के लिए चले जाते हैं। तो तभी वो फैटी जो है वहाँ पर ये फिंग पर बहुत ज़्यादा स्टोन हैंड की मदद से अटैक कर देता है, जहाँ पर ये फिंग उस बंदे पर गुस्सा होते हुए बोलता है कि क्या बस रैंक फाइव का मार्शल सेज इतना ही कर सकता है, और उसके अटैक से बचते हुए उसके अटैक पर एक स्लैश अटैक करता है, जिससे वो सारे अटैक वहाँ पर नलीफाई गायब हो जाते हैं। तभी ये फिर उस बंदे के सामने आ जाता है, बोलता है कि तुम लोग यहाँ से भाग जाओ। और फिर वो जो है वहाँ पर fire dragon nine transformation first swallow the moon technique को परफॉर्म करता है। तो तभी वो वहाँ पर एक फायर ड्रैगन को अपीयर कर लेता है और फिर वहाँ पर डिवाइन पर्ल की मदद से उस फायर ड्रैगन को और ज़्यादा पावरफुल बना देता है, जहाँ पर वो फायर ड्रैगन अपना एनर्जी वेव से ही उस बंदे का सारा अटैक को नलीफाई कर देता है। तो देख वो बंदा भी हैरान था, तभी वो फायर ड्रैगन उस बंदे पर अटैक कर देता है। तो देख वो बंदा एक बैरियर क्रिएट करके बचने का कोशिश करता है, लेकिन वो ड्रैगन उसको अपने मुंह में दबा के एक ज़मीन पर दे मारता है बहुत ज़्यादा ज़ोर से। तो देख कर वहाँ पर सब लोग हैरान थे, जहाँ पर वो फैंगलैंड बोल रही थी क्या कि मेरा कौन सा टेक्निक है जिससे जो रैंक फाइव का मार्शल सेज भी नहीं बच सका। जहाँ पर जो यू युवान थी वो सोच रही थी कि जो मून आइलैंड था वहाँ पर ये फिंग को कुछ समय ही हुआ, लेकिन उसने जो है इस टेक्निक को मास्टर कर लिया। मुझे बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा इसके साथ चलने के लिए। तो तभी हम देखते हैं कि जो वो हार्टिन का सन था वो वहाँ पर एक फॉर्मेशन अपीयर करने लगता है। तो उस फॉर्मेशन को देखकर जो फू था वो बोल रहा था कि यह तो नेदर वर्ल्ड क्लैन का फैंटम स्वॉर्ड एरे है।
जहाँ पर हम देखते हैं कि ये फिंग भी उस फॉर्मेशन के अंदर कैद हो गया था, उस फॉर्मेशन से नहीं बाहर निकल पाता है। तो तभी वो बंदा वहाँ पर एक बैरियर क्रिएट कर लेता है और अपना क्लोन क्रिएट करते हुए बोल रहा था कि नीफिंग तुम्हें मरने से कोई नहीं बचा सकता है, और फिर अपने सारे क्लोन को ये फिंग नीफिंग पर अटैक करने के लिए भेज देता है। जहाँ पर हम देखते हैं कि वो सारे क्लोन जब नीफिंग पर अटैक करते हैं तो नीफिंग एक बैरियर बना कर उन सारे का अटैक रोक देता है। तो तभी हमें उस, उस बंदे के द्वारा बताया जाता है कि इस टेक्निक, इस एरे की मदद से रैंक सिक्स वाले बंदे को भी आसानी से मारा जा सकता है। जहाँ पर यू युआन बोलती है कि नहीं, ये फिंग यहाँ पर हार नहीं सकता है। तो तभी वो यंग मास्टर हाउटियन बोल रहा था कि देखो ये फिंग, तुम्हारे लिए खुशी की बात है कि तुम जो इस सॉर्ड एरो को देख पा रहे हो, और फिर अपने सारे क्लोन क्रिएट करके उस पर अटैक करने के लिए भेज देता है। तो हम ये फिंग का सीन देखते हैं जो कि वहाँ पर बोलता है कि तुम्हें क्या लगता है कि तुम मुझे हरा सकते हो इन घटिया ट्रिक से, और फिर अपना वहाँ पर ड्रैगन, फायर ड्रैगन को अपीयर कर लेता है और उस फायर ड्रैगन की मदद से उन पर अटैक करने के लिए भेज देता है। जहाँ पर वो फायर ड्रैगन पहले तो उन सारे क्लोन्स को एक ही अटैक में डिस्ट्रॉय कर देते हैं, जिससे वो बंदा घायल हो गया था। और फिर वो जब फायर ड्रैगन उस यंग मास्टर पर अटैक करता है तो यंग मास्टर बहुत ज़्यादा घायल हो जाता है। तो तभी हम देखते हैं कि वो यंग मास्टर बहुत ज़्यादा गुस्सा था, बोल रहा था कि मेरे फादर यहाँ पर मार्शल एम्पेरर हैं, तो वो जो तुम लोग को आके सबको मार देंगे। और फिर वो एक तलिस्मान का यूज़ करके वहाँ पर से भागने का नाकामयाब कोशिश करता है। नाकामयाब इसलिए क्योंकि जब ये नीफिंग उसको देखता है तो वो, वो जो है वहाँ पर डिवाइन पल की मदद से उस पर अटैक करता है, जिससे वो बंदा वहाँ पर बहुत ज़्यादा घायल हो के नीचे गिर गया था। गौर करने की बात यह आती है कि उससे एक टोकन अलग हो गया था। तभी नीफिंग उसके पास शॉर्ट पॉइंट कर देता है। तो तभी वो यंग मास्टर बोलता है कि अगर तुमने मुझे मारा तो तुम्हारा नी क्लैन डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो बात सुनकर ये नीफिंग बोलता है कि अगर मैंने तुम्हें नहीं मारा तो क्या गारंटी है कि मेरा क्लैन डिस्ट्रॉय नहीं होगा, वो वैसे भी डिस्ट्रॉय हो जाएगा। और फिर वो जो उस पर अटैक करते हुए बोलता है कि चलो हम लोग इस चीज़ को तुम्हारे स्टाइल में ही ख़त्म करते हैं, क्योंकि मैंने यह चीज़ को बहुत ज़्यादा सहन किया है, लेकिन तुम लोग नहीं कर पाते हो। और फिर वो उस पर अटैक करके उसको वहाँ पर मार देता है। लेकिन यहाँ पर नीफिंग भी घायल हो गया था। तो देख कर यू युआन उसको संभालने के लिए आ जाती है। जहाँ पर हम देखते हैं कि नीफिंग उसको जब देखने लगता है तो तभी वो बंदा जो है फैंगलिन को बोल रहा था कि हम लोग के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी बात है कि हम लोग जो है ये फिंग के दुश्मन नहीं है, क्योंकि अगर नीफिंग क्योंकि नीफेंग बहुत ज़्यादा पावरफुल है, वो बहुत ज़्यादा बड़ा जीनियस है। अगर हम लोग कुछ भी हरकत करते बैड इंटेंशन से, सूरा सिटी में फाइट होने वाला था उसमें, तो हम लोग के लिए मुसीबत था। तो फैंगलिन बोलती है कि हाँ, लेकिन एक सेकेंड, तुम जो है हमें क्यों कह रहे हो, तुम बस अपना ऊपर बात करो, हम लोग एक टीम नहीं है। जहाँ पर वो आगे चली जाती है तो यह देख कर बंदा उसका पीछा करते हुए बोल रहा था कि तुम हमेशा इतना आसानी से कैसे बदल जाती हो। तो तभी हम देखते हैं कि वहाँ पर जो जॉन्ग क्लैन का बंदा था वो भी आ गया था और उस हाउट यंग मास्टर को मरा दिया कि हैरान होती है और बोलता है कि क्या ये ख़त्म हो गया है। तो तभी हम देखते हैं ये फिंग का नज़र उस टोकन पर पड़ता है तो वो जो उस टोकन को ले लेता है। और फिर तभी हमारा सीन चेंज होता है, जहाँ पर हम देखते हैं कि एक कमरे के अंदर उन लोग दोनों थे, जहाँ पर यू युवान बोल रही थी कि जो जोंग ली था वो तो वाकई में बहुत ज़्यादा अच्छा बंदा निकला, क्योंकि उसने जो है हम लोग को एक अच्छा सा रूम प्रोवाइड किया सीक्रेटली ही, लेकिन सही लेकिन किया, और उसने जो हम लोग को हर्ब्स भी दिया रिकवरी के लिए और वो हम लोग का मदद भी कर रहा है। तो बात सुनकर निफिंग बोलता है कि हाँ जोंग ली वाकई में अच्छा है, हम लोग उसके साथ अच्छा दोस्ती निभा सकते हैं। तो तभी यू युवान उससे पूछती है उस टोकन के बारे में कि उसमें क्या है। तो नीफेंग बोल रहा था कि इसमें एक रिस्ट्रिक्शन है, एक बैरियर है, लेकिन चिंता ना करो मैं इसे हैंडल कर सकता हूँ। यू युवान उससे पूछती है कि अब हम लोग के पीछे कौन आ सकता है। तो नीफेंग बोल रहा था कि यून चैन जो कि हाउटियन के नीचे है सबसे ज़्यादा पावरफुल, वो तो नहीं आने वाला है क्योंकि वो हाउटियन को प्रोटेक्ट करता है, लेकिन जो होंग सिंह है वही आने वाला है इस बार। तो यू युवान बोलती है कि अगर हम लोग को ट्रू मार्शल मेन आइलैंड में जाना है तो हम लोग को हेवनली आइलैंड पार करना पड़ेगा, तो उन लोग जो है वहाँ पर ही हम लोग के लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो नीफेंग बोलता है कि चिंता ना करो, हम लोग कुछ समय आराम करते हैं, मैं यहाँ पर कुछ पिल्स भी रिफाइन कर दूंगा। और फिर तभी हम देखते हैं कि जो नीफेंग था वो वहाँ पर कल्टीवेशन कर रहा था, प्रैक्टिस कर रहा था, उस पेंडेंट को ओपन करने का कोशिश कर रहा था, जहाँ पर उसके पेंडेंट के आगे कुछ लिखा हुआ अपीयर हो गया था। तो उसको देखकर ये बोलता है कि यार यह तो होली कॉन्शियसनेस हो रहा है। लेकिन तभी अचानक से वो पेंडेंट वहाँ पर ब्लास्ट हो गया था। यह देखकर ये नीफेंग बोलता है कि यार इसमें दो रेस्ट्रिक्शन लगा हुआ था, मैं तो वाकई में केयरलेस था। लेकिन वो सोचता कि कोई ना, मुझे यह टेक्निक वाकई में अच्छा लगा, मैं इसे सीखना चाहता हूँ। और लेकिन जैसे ही वो प्रैक्टिस करने वाला था एक आवाज़ आता है कि यह टेक्निक वाकई में घटिया है, इसका कोई भी यूज़ नहीं होने वाला है फ्यूचर में। और फिर तभी वहाँ पर वही शॉर्ट बॉक्स अपीयर हो गया था। तो हमारा एपिसोड यहीं पर ख़त्म हो जाता है।